नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं ज्योतिष दिशा सत्य की राह, और कल आप हमसे टांडा में मुलाकात कर सकते हैं। 28 तारीख है आज, 29 और 30 तारीख हमने बताया था कि टांडा अंबेडकर नगर रहेंगे। मिलने के लिए समय सुनिश्चित कर लीजिएगा। किन किन एरियाज से लोग मिल सकते हैं, देखिए बेल्ट तो हमारे पूर्वांचल का, लगभग पूर्वी उत्तर प्रदेश का, पूर्वांचल प्रॉपर नहीं मैं कहूँगा, बहुत रिच बेल्ट है, जिसमें से हमारे घर के सबसे नज़दीक अकबरपुर है, फैज़ाबाद है, जौनपुर है, सुल्तानपुर है, प्रतापगढ़ है, और इधर आपके पीछे बस्ती है, गोरखपुर, खलीलाबाद, कुशीनगर, सिद्धार्थनगर, बलरामपुर, गोंडा, बहराइच, ये जो एरिया है आजमगढ़ बहुत नज़दीक है, 60 किलोमीटर पे है। और जो छोटे-छोटे शहर हैं जैसे बसखारी है, जलालपुर है, टांडा हमारा अपना शहर है। तो यहाँ पर मैं भी जब से इधर आया गाज़ियाबाद क्षेत्र में तो ये अछूता रह गया, मतलब लोगों को जानकारी ही नहीं है। हमारे क्षेत्र में हमें जो जानने वाले हैं उनको पता ही नहीं कि हम टांडा के हैं। तो पहले शुरुआत में तो मैंने बहुत समय दिया था टांडा में अपने क्षेत्र में। उस समय हमारी फीस इक्यावन रुपये और एक सौ एक रुपये हुआ करती थी। ये आज के 19 साल पहले की बात है, सन 2000-2001 की बात है। आज इकहत्तर सौ रुपये फीस हमारी है, इंक्लूडेड जीएसटी, जीएसटी के साथ। तो ये सब इस एरिया के लोग जितने भी हैं आपका स्वागत हम करते हैं। आइए 28 तारीख का पंचांग बताता हूँ। पौष माह शुक्ल पक्ष द्वितीया तिथि, चंद्रमा मकर में है, नक्षत्र उत्तराषाढ़ रहेगा आज, योग रहेगा व्याघात, तदनुसार दिनांक 28 दिसंबर दिन शनिवार। शनिवार को राहु काल का समय रहेगा सुबह 9 बजे से दस बजकर तीस मिनट तक। राहु काल में नए और शुभ काम कतई नहीं किए जाते। और गुलिक काल का समय रहेगा सुबह 6 बजे से लेकर के सात बजकर तीस मिनट तक। गुलिक काल में आप जो चाहें कर सकते हैं, प्रत्येक कार्य आपके बनते चले जाते हैं। पूरे भविष्य के बारे में आज का दिन आपका कैसा बीतेगा, आज का दिन आपके लिए क्या संदेश लेके आया है, पूरी जानकारी आप तक हम पहुंचाने जा रहे हैं। आइए शुरुआत करते हैं आज की भविष्यवाणी।
सबसे पहले मेष राशि। आज का दिन आपके लिए कुछ विशेष लेकर आएगा शिक्षा क्षेत्र में। मन उचाट था कल तक, अब थोड़ा सा रिलैक्स होगा और पढ़ाई अच्छी करेंगे। शिक्षा क्षेत्र में कुछ मेजर इश्यूज अगर रहे होंगे, अभी तक समस्याएं रही होंगी, तो उनका समाधान आज निकाल सकते हैं। लेकिन व्यापार आज प्रभावित होगा, बिजनेस में दिक्कतें आ सकती हैं। व्यापारिक दृष्टिकोण से स्वयं को साधने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर बहुत अच्छा रहेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर में बाधाओं से बाहर निकलेंगे, लेकिन गवर्नमेंट सेक्टर के लिए स्थितियां बहुत अच्छी रहेंगी। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए आज प्रमोशन के चांसेस हैं, बॉस प्रसन्न रहेंगे, नई जिम्मेदारी मिल सकती है। आज वाहन चेंज किया जा सकता है, यद्यपि आज शनिवार है, देख लीजिएगा। बहुत लोगों को शनिदेव सूट नहीं करते तो शनिवार को लोहा आदि नहीं खरीदते हैं। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए समय अनुकूल रहेगा, लाभ के अवसर बनेंगे। हो सकता है बॉस जिम्मेदारी भी दे दें कुछ बड़ी, धन का लाभ होगा। लेकिन दाम्पत्य जीवन आज प्रभावित होगा। दाम्पत्य जीवन में इश्यूज आ सकते हैं, रिश्ते में थोड़ी सी तलखी आएगी, लेकिन लव लाइफ अद्भुत है। लव लाइफ में बड़ी समस्याओं से बाहर आएंगे। लव लाइफ आज बहुत अच्छी चलेगी। लव लाइफ में कई, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है जिसको लेकर के आपको कहीं से भी चिंतित होने की आवश्यकता है। लव लाइफ जबरदस्त है। आज स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और एड़ियों में समस्या हो सकती है। कुछ नजला, जुकाम, बुखार भी परेशान करेगा। प्रयोग के तौर पर आज मेष वालों को भगवान श्री हरि विष्णु का ध्यान करना है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, इस मंत्र का जाप करें। क्या नहीं करना है आज, किसी ऐसे व्यक्ति पर भरोसा नहीं करना है जो कहीं से भी संदेहास्पद लगे। शुभ रंग सफेद, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। व्यापार, वृषभ राशि वालों के बारे में बताऊंगा, लेकिन थोड़ा सा इंतजार करें। पहले शिक्षा की चर्चा। वृषभ राशि, दिनांक 28/12/2019 दिन शनिवार। वृषभ राशि वालों की शिक्षा में बिल्कुल बम बम स्थिति है, कोई समस्या नहीं आएगी। शिक्षा हर हाल में आपकी पूर्ण होने जा रही है। हाँ, व्यापारिक दृष्टिकोण से कुछ दिक्कतें आ सकती हैं, धन कहीं फंस सकता है, कोई आपके विरुद्ध षड्यंत्र करता हुआ पकड़ा जाएगा। प्राइवेट सेक्टर में लाभ के अवसर बनेंगे, वाहन का सुख मिलेगा, आज लाभ के ही लाभ रहेंगे। हो सकता है कि धन आपका बढ़े, कहीं रुके धन की प्राप्ति भी है। संभव यह भी है कि आज का दिन आपके लिए किसी नई शुरुआत का हो। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए आज का दिन थोड़ा सा स्ट्रेसफुल रहेगा। आज बॉस के साथ विवाद की स्थिति आ रही है, थोड़ा अपने ऊपर ध्यान दीजिएगा, इधर उधर की करना टाल दीजिएगा। गवर्नमेंट सेक्टर मामला टंच है।
दोपहर के बाद स्थितियां पक्ष में भी हो रही हैं। कोई मित्र मदद करेगा। दाम्पत्य जीवन सुधार की तरफ है, दाम्पत्य जीवन में दिक्कत नहीं आएगी, समस्याएं दूर हो जाएंगी। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे का सानिध्य प्राप्त करने के लिए आप लोग बिल्कुल प्रसन्नचित रहेंगे। कोई मेजर इशू खत्म हो जाएगा। लव लाइफ, शादी की चर्चा कर सकते हैं। दोपहर के बाद विवाद गहरे ना हो इसलिए मीटिंग कैंसिल कर दीजिएगा। स्वास्थ्य के मामले में आज स्किन की प्रॉब्लम है, बुखार की भी स्थिति हो सकती है, पेट से तो आज त्रस्त रहेंगे ही रहेंगे। उपाय क्या करना चाहिए? आज वृषभ राशि वालों को एक लौंग किसी पौधे के नीचे मिट्टी में दबा दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? झूठे वादे नहीं करने किसी से। शुभ रंग बादामी, भाग्य प्रतिशत बावन। मिथुन राशि, मानसिक शांति मिलेगी, समस्याओं से बाहर निकलेंगे, कोई बड़ा भारी काम आपका हो जाएगा। आज पढ़ाई अच्छी चलेगी, व्यापार बेहतरीन है, नया कुछ शुरुआत कर सकते हैं, पार्टनरशिप आज टिक जाएगी। दाम्पत्य जीवन बताऊंगा, लेकिन प्राइवेट सेक्टर के बारे में चर्चा कर लें। मिथुन राशि दिनांक 28/12/2019 दिन शनिवार। देखा जाए तो थोड़ी सी समस्या तो है मिथुन राशि वालों के लिए, और वो समस्या गवर्नमेंट सेक्टर में भी दिखाई दे जाएगी। बॉस के साथ विवाद पैदा हो सकता है। आज कुछ आपके हाथ से निकल जाएगा। थोड़ी बहुत सोच समझ करके, विचार करके और फिर गवर्नमेंट सेक्टर में निर्णय लीजिएगा। गवर्नमेंट सेक्टर मिथुन राशि, अब दाम्पत्य जीवन बता दें। दाम्पत्य जीवन के मामले में आज पत्नी के साथ रिश्ता जोड़ के रखेंगे आप। पति पत्नी के बीच तालमेल बहुत अच्छा रहेगा। पति पत्नी एक दूसरे के साथ बहुत सानिध्य को प्राप्त करेंगे। पति पत्नी का संबंध अपने आप में बहुत स्ट्रांग रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में बताऊंगा लव लाइफ की स्थिति। लव लाइफ में आज हार्ट की प्रॉब्लम, बैक की प्रॉब्लम, दांतों की समस्या इशू बनाएगी। प्रयोग क्या करना चाहिए आज का दिन बेहतर करने के लिए? गौ माता को प्रणाम करके कुछ काले तिल आदि अर्पित करिएगा। क्या नहीं करना है आज मिथुन राशि वालों के लिए? बड़बोलापन नहीं दिखाना है। नीला रंग शुभ है, बासठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कर्क राशि 28/12/2019 दिन शनिवार। कर्क राशि वालों के लिए शिक्षा क्षेत्र में आज बड़े फैसले बिल्कुल लिए जा सकते हैं। शिक्षा क्षेत्र में मेजर इशू आज दूर हो जाएंगे। शिक्षा क्षेत्र में किसी तरह की तनाव की स्थिति नहीं रहेगी, लेकिन व्यापार प्रभावित हो सकता है।
आज बिजनेस के मामले में रिस्क लेना भारी पड़ेगा, पैसा कहीं ब्लॉक होगा, किसी कानूनी अड़चन में उलझ सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर के लिए समय अनुकूल रहेगा। प्राइवेट सेक्टर में आज इतना करेंगे इतना दिखेगा, मतलब बॉस एकदम गदगद। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए दिक्कत आ सकती है। सरकारी नौकरी बिल्कुल ठीक नहीं है। सरकारी नौकरी में बहुत बड़े बड़े इशू आ सकते हैं। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए, कर्क राशि वालों के लिए आज धन के लेन देन में भी आप उलझाए जा सकते हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। कर्क राशि वालों के लिए आज लाभ के अवसर बनेंगे, लेकिन लव लाइफ प्रभावित होगा। आज लव लाइफ में कोई सेंध लगा रहा है, छोटी सी बात का बहुत बड़ा बतंगड़ बन जाएगा। प्रयोग क्या करना चाहिए बताएंगे। स्वास्थ्य जान लीजिए। कर्क राशि वाले 28/12/2019 आज का दिन बेहतर करने के लिए चावल का दान करिएगा, कच्चे चावल का दान। क्या नहीं करना है आज, जल्दीबाजी में कोई फैसला कतई नहीं लेना है। शुभ रंग स्लेटी, भाग्य प्रतिशत उनहत्तर, सिक्सटी नाइन। सिंह राशि, दिनांक 28/12/19, पढ़ाई रुक सकती है, अचानक से ब्रेक लग जाएगी। शिक्षा बिल्कुल ठीक नहीं है। शिक्षा क्षेत्र में किसी दोस्त की वजह से बहुत डिस्टर्ब रहेंगे। व्यापार अच्छा है, बिजनेस में दिक्कत नहीं आएगी, फैसले अच्छे लिए जाएंगे, फैसलों का स्वागत होगा। प्राइवेट सेक्टर में कुछ बड़ा इशू आ सकता है। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए आज का दिन नौकरी पर आंच आने वाली है। प्राइवेट सेक्टर में थोड़ी सी इधर उधर की स्थिति भी गड़बड़ दिखाई देगी, बहुत अच्छी नहीं है। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए वाहन आज न बदले तो बेहतर है। गवर्नमेंट सेक्टर स्थिति बहुत अच्छी रहेगी, नौकरी में प्रमोशन के चांसेस हैं, माता पिता प्रसन्न रहेंगे। आज शादी की बात फाइनल हो सकती है। शादी से याद आया, सिंह राशि वालों की मैरिड लाइफ भी बता दें, भाई पहले से शादीशुदा है तो आज का दिन आपका कैसा जाएगा देखिएगा। आज जैसे कुछ पसंद नापसंद को लेकर के बहस हो सकता है, ससुराल मायका का संबंध लेकर के बहस हो सकता है। आज बेहतर है कि दिन निकलते ही कहीं प्लान कर लीजिए बाहर जाने का, किसी मित्र उत्र के यहाँ घूम आइए। लव लाइफ स्थिति बहुत अच्छी है, टेंशन दूर हो जाएगा। आज लव लाइफ में नया प्रपोजल भी मिल सकता है। किसी को प्रपोज करने के लिए दिन बहुत अच्छा है। <coughs> स्वास्थ्य, स्वास्थ्य के मामले में आज बताऊंगा, लेकिन पहले ये भी जान लीजिए कि लव लाइफ में आज लड़की दिखाने का भी कार्यक्रम बना सकते हैं, अपनी बिटिया को भी दिखाने का कार्यक्रम बना सकते हैं अगर आपकी राशि सिंह है तो। आज परिवार में ये भी संभव हो सकता है कि बेटी की शादी तय हो जाए अगर आपकी बेटी ब्याहने योग्य हो गई है। स्वास्थ्य के मामले में आज हार्ट की प्रॉब्लम हो सकती है, आज लीवर और किडनी से संबंधित दिक्कत भी आएगी। प्रयोग क्या करना चाहिए आज सिंह राशि वालों को? आज किसी छोटे से नौनिहाल को, बच्चे को कुछ खाने की वस्तु दीजिएगा, टॉफी चॉकलेट भी दे सकते हैं, घर के बच्चों को भी दिया जा सकता है। क्या नहीं करना है आज? आज किसी बड़े काम के लिए किसी को ना मत कहिएगा। काला रंग शुभ है, इक्यावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कन्या राशि, दिन बहुत बेहतरीन है भैया, पढ़ाई अच्छी चलेगी, शिक्षा में कोई दिक्कत नहीं दिखाई देती है। आज नई जगह एडमिशन वगैरह के लिए बात कर सकते हैं। बिजनेस गड़बड़ रहेगा, साझा में एकदम से दिक्कत आ सकती है, कोई मित्र आज आपको चीट कर सकता है, आपका पैसा फंस सकता है। कन्या राशि 28/12/2019 दिन शनिवार, प्राइवेट सेक्टर लाभ के अवसर बनेंगे, वाहन चेंज किया जा सकता है, धन की स्थिति अच्छी रहेगी। दाम्पत्य जीवन के बारे में बताऊंगा, लेकिन पहले गवर्नमेंट सेक्टर के बारे में चर्चा कर लें। आज प्रेशर बहुत रहेगा, दबाव बहुत रहेगा, काम का, धन का, टारगेट का आदि इत्यादि। बॉस आज खींचे रहेंगे लेकिन आप संभाल लेंगे। दाम्पत्य जीवन के मामले में दिन बहुत अच्छा है, बड़ा लाग लपेट दिखाई देगा, एक दूसरे के सानिध्य को बहुत करीब से लेंगे आप, बहुत शुभ लेंगे, बहुत सकारात्मक लेंगे। लव लाइफ की स्थिति थोड़ी सी डावाडोल रहेगी, लव लाइफ में बहुत अच्छी स्थिति नहीं है। आज कोशिश करें कि ज़्यादा अपनी बात न मनवाएं तो बेहतर रहेगा। शादी उदी की आज बात टाल दीजिएगा। स्वास्थ्य के मामले में कन्या राशि 28/12/2019 को पेट से संबंधित समस्याओं से जूझेंगे, कुछ चोट आदि की भी संभावना है, हड्डियों से संबंधित दिक्कत हो सकती है। प्रयोग क्या करें कन्या राशि वाले आज? आज गौ माता को आटा दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? झूठी कस्में नहीं खानी है। ऑरेंज कलर शुभ, चौसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। तुला राशि 28/12/19, आज का दिन पढ़ाई के मामले में बहुत यूनिक है, बम बम है। शिक्षा जबरदस्त चलेगी, शिक्षा क्षेत्र में कोई इशू नहीं आएगा, शिक्षा क्षेत्र में बल मिलेगा। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए दिक्कत आ सकती है, आज दिन टफ जाएगा। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए मानसिक अशांति मिलेगी। व्यापार लेकिन अच्छा चल रहा है, बिजनेस में दिक्कत नहीं आएगी। व्यापारिक दृष्टिकोण से हर घाटे से बाहर निकलेंगे, व्यापार बहुत अच्छा रहेगा।
प्राइवेट हो गया, व्यापार हो गया, अब गवर्नमेंट सेक्टर। नई नौकरी के लिए प्रयास अभी ना करें, दिक्कतें हैं आज। फॉर्म भरने के लिए दिन ठीक नहीं है। लव लाइफ बताऊंगा पहले, दाम्पत्य जीवन अच्छा है आज। दाम्पत्य जीवन में मैं सकारात्मकता देख रहा हूँ, दाम्पत्य जीवन में कुछ बल मिल रहा है, दाम्पत्य जीवन में एक दूसरे को समझने के लिए बहुत सकारात्मक जीवन का अंग मिल रहा है। दाम्पत्य जीवन बहुत सकारात्मक है। लव लाइफ बहुत अच्छा है, शादी की चर्चा कर सकते हैं, घूमने टहलने का कार्यक्रम भी बना सकते हैं आज। स्वास्थ्य के मामले में आज तुला राशि वालों को हार्ट से जूझना पड़ेगा, ब्लड प्रेशर बहुत फ्लक्चुएट करेगा, ज़्यादा टेंशन ना लीजिएगा, आज शांत रहिएगा। घुटने की तकलीफ भी आज आपको परेशान करेगी। एट, जो ये 48 इयर्स के आसपास के लोग हैं, 50 टच करने वाले हैं, उनके लिए मुश्किलें ज़्यादा हैं। प्रयोग क्या करना चाहिए तुला राशि वालों के लिए? आज का दिन बेहतर करना अगर चाहते हैं तो प्रयोग के तौर पर घर में जो भी बुजुर्ग हैं उनको प्रणाम करिएगा। क्या नहीं करना है आज? आज जल्दीबाजी में फैसला मत ले लीजिएगा। बैंगनी रंग शुभ है, 50% का भाग्य आपके साथ है। मेरी वाली राशि वृश्चिक। आज वृश्चिक राशि वालों के लिए दिन बहुत मंगलकारी रहेगा, बहुत खुश नजर आएंगे, बहुत प्रसन्न नजर आएंगे, कुछ काम बहुत अच्छे वाले आपके हो जाएंगे। व्यापार थोड़ा सा डिस्टर्ब करेगा, बिजनेस आज परेशान करेगा। पढ़ाई जितना बढ़िया, व्यापार में दिक्कत आएगी। बड़े फैसले टाल दीजिएगा आज, पार्टनरशिप में दिक्कत आएगी। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए समस्याओं से बाहर निकलने का मौका मिलेगा। प्राइवेट सेक्टर वाले बहुत खुश रहेंगे। गवर्नमेंट सेक्टर में लाभ के अवसर तो है, लेकिन वो आपके लिए है किसी और के लिए, ये देखना पड़ेगा। दाम्पत्य जीवन जबरदस्त है आज, पति पत्नी के बीच तालमेल बहुत अच्छा रहेगा, सकारात्मक रहेगा, चिंताओं से बाहर निकलेंगे। लव लाइफ प्रभावित होगा, लव लाइफ की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। मेजर इशू खराब हो, खत्म हो जाएगा। मतलब जो छोटे-छोटे हैं वो तो चलते रहते हैं, बड़े समस्याएं जिन पर रिश्ते पे आंच आए वो खत्म हो जाएंगी। स्वास्थ्य के मामले में ध्यान दिया जाए तो बहुत अच्छा तो नहीं कहा जाएगा, लेकिन फिर भी आज मानसिक मजबूती रहेगी। उपाय क्या करना चाहिए आज वृश्चिक राशि वालों को? आज किसी जरूरतमंद को कुछ खाने की वस्तु दे दीजिएगा, फल, फ्रूट, मेवा, मिश्री, चावल, दाल, रोटी, तरकारी, कुछ भी। क्या नहीं करना है आज?
गुस्सा मत करिएगा आज। स्लेटी रंग शुभ है, पैंसठ प्रतिशत का भाग्य साथ है। धनु राशि, दिन अच्छा है, पढ़ाई अच्छी करेंगे, मन लगेगा पढ़ने में, चार छह घंटे की पढ़ाई हो जाएगी आज। व्यापार प्रभावित होगा, बिजनेस में रिस्क लेना भारी पड़ेगा, पार्टनरशिप आज टूट सकती है। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए वाहन का सुख मिलेगा, नई नौकरी के लिए प्रयास सफल हो जाएंगे, लेकिन गवर्नमेंट सेक्टर में दिक्कतें आ सकती है। गवर्नमेंट सेक्टर बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है। दाम्पत्य जीवन देखा जाए तो आज लाभ के अवसर बनेंगे, पत्नी के साथ रिश्ता मधुर रहेगा, ससुराल से रिश्ता मधुर हो जाएगा। लव लाइफ की स्थिति आज डामाडोल है, ब्रेकअप की संभावनाएं बन रही हैं, कोई बड़ा इशू आज टकरा सकता है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज पेट और शुगर की दिक्कत हो सकती है। प्रयोग के तौर पर आज के दिन चावल का दान शुभ रहेगा। क्या नहीं करना है, किसी को वाहन उधार नहीं देना है। लाल रंग शुभ है, इकसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मकर राशि, दिन अच्छा बीतेगा, पढ़ाई आज अच्छे से हो जाएगी, बाहर कहीं घूमने टहलने का भी कार्यक्रम बन सकता है दोपहर के बाद। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए बताऊंगा, लेकिन बिजनेस बताएं। मकर राशि 28 दिसंबर, आज व्यापार बड़ा रिस्क टालना पड़ेगा। आज किसी छोटी सी बात पर कुछ विवाद हो सकता है, सरकारी मशीनरी से उलझना पड़ेगा आज। आज टैक्सेशन में उलझ सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति अच्छी है, दिक्कतों से बाहर निकलेंगे। प्राइवेट सेक्टर में धन का योग बहुत अच्छा रहेगा। गवर्नमेंट सेक्टर की स्थितियां आज बहुत टफ है, स्थितियां बहुत टफ है। अब आपके लिए ऐसी स्थिति भी आ सकती है जो आप पर कुछ आरोप प्रत्यारोप भी ले आए। दाम्पत्य जीवन सुधारने की कोशिश करिएगा। बस यही कहूंगा कि आज आपको संयत रहना है और वाणी पर अंकुश लगाना है, नहीं तो समझ लीजिएगा कि अटैची तैयार है और ठंडी में अकेले किचन में रोटी पो, अगर आज चुप नहीं रहे। मकर राशि दाम्पत्य जीवन। <coughs> लव लाइफ की स्थिति में बहुत सकारात्मकता भी नहीं, नकारात्मकता भी नहीं, बस आज इतना समझिएगा कि निभेगा, निभ जाएगा। स्वास्थ्य के मामले में मकर राशि वालों को आज स्किन प्रॉब्लम, हेयर से संबंधित दिक्कत, माइग्रेन की समस्या और थोड़ी बहुत ब्लड प्रेशर, शुगर भी फ्लैक्चुएट कर सकता है। मकर राशि उपाय क्या करना चाहिए आज आपको? आज मां दुर्गा का ध्यान करके ओम दुम दुर्गायै नमः, ओम दुम दुर्गायै नमः, मां दुर्गा का ये मंत्र जाप करें। क्या नहीं करना है आज? अपने राज रिवील नहीं करने हैं, खोलने नहीं है। मकर राशि के लिए आज 28/12 को शुभ रंग है गुलाबी, भाग्य प्रतिशत 57, 57। kumb राशि, दिन बेहतरीन है, लाभ के बड़े अच्छे अच्छे अवसर बनेंगे, दिक्कतों से बाहर निकलेंगे, मानसिक शांति मिलेगी, पढ़ाई अच्छी होगी, व्यापार प्रभावित होगा, बाहर से कुछ लॉस हो सकता है। आज पार्टनर धोखा देगा। गवर्नमेंट सेक्टर बताऊंगा, लेकिन प्राइवेट सेक्टर पहले चर्चा करूंगा। आज प्राइवेट सेक्टर के लिए स्थितियां बहुत सकारात्मक है। नई नौकरी के लिए प्रयास सफल होगा, इंटरव्यू में सफलता मिलेगी, कोई महिला बॉस आज प्रसन्न रहेगी आपसे। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए आज दिक्कतें आ सकती हैं। सरकारी नौकरी में तो ऐसा लगेगा कि जैसे छोड़ ही दे, मतलब इतना प्रेशर फील करेंगे। आज दाम्पत्य जीवन के मामले में घूमने टहलने का कार्यक्रम रहेगा, स्मूथ रहेगी दाम्पत्य जीवन, मैरिड लाइफ। बस इतना ध्यान दीजिएगा कि कोई कुछ कहे तो उस पर आंख बंद करके भरोसा मत करिएगा। स्वास्थ्य के मामले में बताऊंगा, लव लाइफ पहले बता देते हैं। kumb राशि वालों को आज लव लाइफ में धैर्य रखना होगा, ब्रेकअप के चांसेस बन रहे हैं। आज न मिले तो बेहतर है। स्वास्थ्य के मामले में स्किन प्रॉब्लम हो सकती है, <coughs> पेट की दिक्कत हो सकती है, थोड़ा सा अपने आप पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना चाहिए? आज दूर्वा का एक टुकड़ा कहीं पौधे के नीचे रख दीजिएगा। क्या नहीं करना है, ओवर स्मार्ट ना बनिएगा, है ये नहीं है वैसे भी। नीला रंग शुभ है, इक्यावन प्रतिशत का भाग्य साथ देगा। वैसे मैं बताऊं, बनते वही हैं जो होते नहीं हैं। आहा, ये देखिए, ये सब संतोषी जी कहीं के नाम से एक तो सोच रहे हैं, एक तो पेज वेज बना करके उस पर सब हम, ये कोट हो गया, ये कोटेशन हो जाएगा आप लोगों के लिए। बनते वही हैं जो होते नहीं हैं। पैसा नहीं है तो बड़े अमीर बन रहे हैं, मंगनिक गाड़ी लेकर के शान बघार रहे हैं, मंगनिक चश्मा, मंगनिक कपड़ा है नहीं तभी बन रहे हैं। और जो होते हैं वो बनेंगे काहे, है तो दिखेगा। <laughs> मीन राशि वालों के लिए 28/12/2019 को शिक्षा के मामले में बहुत लाभ मिलेगा। शिक्षा क्षेत्र बहुत अच्छी रहेगी। आज पढ़ाई में उन्नति होने जा रहे हैं, पाने जा रहे हैं। मीन राशि वालों के लिए कुछ मुश्किलें अचानक से आ सकती हैं। हो सकता है कि आपके ऊपर कुछ आरोप प्रत्यारोप भी लगने लग जाए। हो सकता है आज व्यापार प्रभावित हो, लेकिन प्राइवेट सेक्टर में लाभ के अवसर बनेंगे। गवर्नमेंट सेक्टर में आज प्रमोशन होगा। दाम्पत्य जीवन सुधार की तरफ है। आज कभी थोड़ा बहुत सामने वाले की सुन लीजिएगा, सब ठीक ठाक रहेगा। लव लाइफ की स्थिति थोड़ी सी टफ रहेगी आज, तो अब मीन वाले ही अगर चुप हो जाए तो बहुत अच्छा रहेगा, है कि नहीं? निभना चाहिए, चाहे लड़की हो चाहे लड़का हो। स्वास्थ्य के मामले में आज सुधार की तरफ है आप, ऑपरेशन सक्सेसफुल रहेगा और डिलीवरी बहुत नॉर्मल होगी, बहुत शुभ रहेगी। स्वास्थ्य के बाद उपाय क्या करना चाहिए आज मीन राशि वालों को 28/12/2019 को?
किसी छोटे बच्चे को कुछ पाठ्य सामग्री दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? ब्लैक कलर नहीं पहनना है। पीला रंग शुभ है। सड़सठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। अब बताते हैं आज का शुभ भाग्याक्षर। कल परसों दो दिन आप हमसे टांडा में मिल सकते हैं और 10, 11, 12 को सूरत में मिल सकते हैं। मिलने के लिए दिए गए नंबर पर कॉल करिएगा। टांडा अंबेडकर नगर, टांडा कई है वैसे, पंजाब में भी है, जम्मू में भी है। मेष झ अक्षर वृषभ ता, मिथुन व अक्षर कर्क खा, सिंह भ अक्षर कन्या झ, तुला थ अक्षर वृश्चिक ध, धनु ट अक्षर मकर चा, kumb क अक्षर और मीन न। ये आपके अपने शुभ भाग्याक्षर है, जिन्हें सादे चौकोर कागज पर लिख कर अपने पास रख लीजिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं, जानते हैं आज की सक्सेस की। तो भैया सफलता की कुंजी आज मां के रास्ते से जाएगी। तीन बार अपनी मम्मी का नाम बोलिएगा। मैंने भी बोल लिया आपके साथ, मेरा भी सक्सेस की हो गया। चलिए thank you, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। आज एक रहस्यमयी ग्रह की चर्चा करेंगे ज्योतिष जरा हटके में, देखना ना भूलिएगा ठीक ग्यारह बजे। फिलहाल हमें अनुमति दीजिए और कल परसों दो दिन टांडा में मिलने के लिए दिनेशवा का नंबर निन्यानवे दस उनतीस अट्ठारह पचास, किसी भी नंबर पर व्हाट्सएप करिए और मिलने का समय लीजिए। Thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। Have a nice day, बहुत बहुत दिन मंगलकारी हो। Thank you.